चांद पर क्या काम करेगा Chandrayaan 3? भारत के लिए चांद से क्या लेकर आएगा चंद्रयान? चौदह जुलाई दो बजकर पैंतीस मिनट पर भारत ने अपना Chandrayaan 3 मिशन लॉन्च कर दिया। ये करीब बयालीस दिन बाद तेईस अगस्त को चांद पर लैंडिंग कर सकता है। लेकिन क्या आपको पता है Chandrayaan 3 चांद पर क्या काम करेगा और भारत के लिए चांद से क्या लेकर आएगा? Chandrayaan 3 को चंद्रयान टू का फॉलोअप मिशन बताया जा रहा है। इसका मकसद भी चांद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग कराना है। चंद्रयान टू में vikram lander की हार्ड लैंडिंग हो गई थी। तीन महीने बाद अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने इसका मलबा ढूंढा था। इसके चार साल बाद अब फिर ISRO Chandrayaan 3 के जरिए लैंडर और रोवर को दक्षिणी ध्रुव पर उतारने की कोशिश करेगा। रोवर एक छह पहियों का रोबोट है जो लैंडर के अंदर ही होगा और लैंडिंग के बाद बाहर आएगा। Chandrayaan 3 से चंद्रमा का निर्माण और विकास जिस तरह से हुआ है उसे समझने से पृथ्वी सहित और मंडल के इतिहास को समझने में मदद मिलेगी। चंद्रमा सबसे निकटतम खगोलीय पिंड भी है। इस पर अंतरिक्ष खोज का प्रयास किया जा सकता है। चंद्रमा पर कई मूल्यवान खनिजों की खोज हो सकती है या इस पर पहुंचकर इंसान एक स्रोत खोज सकता है। भविष्य में चंद्रमा पर अंतरिक्ष अड्डे स्थापित किए जा सकते हैं। चंद्रमा, पृथ्वी और ब्रह्मांड की बेहतर समझ के लिए ये खोज जरूरी है। अगर ये परीक्षण सफल हो जाता है तो भारत को दुनिया के सामने अपनी क्षमता दिखाने का मंच मिल जाएगा। अब आपको बताते हैं Chandrayaan 3 चांद तक कैसे पहुंचेगा और अगर चंद्रयान टू की तरह इस बार फिर चांद पर लैंडिंग में गलती हुई तो क्या होगा। इस बार किस तरह से लैंडर विक्रम को ताकतवर बनाया गया है। इस बार vikram lander के चारों पैरों की ताकत को बढ़ाया गया है, नए सेंसर्स लगाए गए हैं, नया सोलर पैनल लगाया गया है। vikram lander लैंडिंग के लिए सही जगह का चुनाव खुद करेगा। इस बार कोशिश रहेगी कि vikram lander इतने बड़े इलाके में अपने आप सफलतापूर्वक उतर जाए। इससे उसे ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है। इस लैंडिंग पर नजर रखने के लिए चंद्रयान टू का ऑर्बिटर अपने कैमरे तैनात रखेगा। साथ ही उसने ही इस बार की लैंडिंग साइट खोजने में मदद की है। vikram lander के इंजन पिछली बार से ज्यादा ताकतवर है। पिछली बार जो गलतियां हुई थीं उसमें सबसे बड़ी वजहों में से एक था कैमरा, जो आखिरी चरण में एक्टिव हुआ था, इसीलिए इस बार उसे भी सुधारा गया है। इस दौरान vikram lander के सेंसर्स गलतियां कम से कम करेंगे, उन्हें तत्काल सुधारेंगे भी। इन गलतियों को सुधारने के लिए विक्रम के पास छियानवे मिलीसेकंड का समय होगा। इसीलिए इस बार vikram lander में ज्यादा ट्रैकिंग, टेलीमेट्री और कमांड एंटीना लगाए गए हैं, यानी गलती की संभावना ना के बराबर है। अगर Chandrayaan 3 की चांद की सतह पर सेफ लैंडिंग हो जाती है तो भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों की फेहरिस्त में शामिल हो जाएगा जिन्होंने ये कारनामा करके दिखाया है। स्पेशल रिपोर्ट, पत्रिका टीवी।